आपको याद होगा वो वक्त जब भारत देश पर कुछ काली शक्तियों ने अपना वर्चस्व स्थापित कर लिया था। चारों ओर हाहाकार मचा हुआ था, इंसान तड़प रहे थे और इन सब की कारण वह एक dhinchak pooja, जिसने कभी तो सेल्फी मैंने ले ली आज, कभी दारू दारू दारू, कभी बापू देते थोड़ा कैश, कभी दिलों का स्कूटर है मेरा शूटर, और न जाने ऐसे कितने क्रिंज गाने बना बना के सोशल मीडिया का निरंतर शोषण किया। लेकिन जब धरती dhinchak pooja के खौफ से जूझ रही थी, एक दूसरा बलवान जन्म ले चुका था, वो जो इस सदी का सबसे महान गीतकार कहलाया जाएगा, वो जिसके गाने लोग अपने अलार्म की तरह यूज करेंगे ताकि अलार्म बजने से एक घंटा पहले उठ के अलार्म बंद कर सके, ताकि उनको वो अलार्म ना सुनना पड़े, वो जिसके गाने कॉन्स्टिपेशन के इलाज के लिए यूज किए जाएंगे, वो जिसके क्रिंज के सामने dhinchak pooja का क्रिंज भी इतू सा लगता है, वो
बिल्कुल चुप।
मैं उस फड़फड़ा वही फड़फड़ा वाले अंकल की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं उस महान गीतकार की जिसने हमें
सावन भी कितने तुझ बिन बरसे हैं मुझे ना और रुलाना तू सावन आया है
और जैसे कमाल कमाल के गीत दिए हैं। लेकिन बैटमैन मूवी में एक बहुत ही पॉपुलर कहावत है,
You either die a hero or you live long enough to see yourself become the villain.
और इस महान वाक्य को सच करते हुए हमारे प्यारे
Tony Kakkar,
Born in nineteen eighty-four, Tony, Tony Kakkar. Come on, Tony, you can do it. Pave the way, put your back into it. Tell us why, show us how. Look at where you came from, look at you now.
लानत है छी।
As if हमें लॉकडाउन में क्रिंज की कमी पड़ रही थी कि क्रिंज की देवी dhinchak pooja एंड हमारे फेवरेट टोनी भैया, दोनों ने एक ही हफ्ते में अपने अपने एटम बॉम्ब, न्यूक्लियर बॉम्ब गाने निकाल दिए हैं।
पैसा मेरी जेब में जेब में जेब में हेटर सारे।
बंद करो।
लेकिन आप लोगों को तो पता ही है, जब जब क्रिंज बढ़ेगा अपन को तो आना पड़ेगा, व्यूज के लिए आना पड़ेगा,
मेरे को जाना पड़ेगा।
धीमे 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 सेट मेरा सीना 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 सीना
मेरी कप केक है केक है केक है कुड़ी तो चॉकलेट है। हेलो, मेरा नाम है टॉमी कुरकुरे। मेरा जन्म ना एक्चुअली बचपन में ही हो गया था।
और माँ मेरी लेडीज थी।
जब मैं पैदा हुआ ना, मेरे पैदा होते मेरे पापा ने बोल दिया था
मेरा बेटा बनेगा।
सिंगर
बस फिर क्या था, वहां से शुरू हो गई मेरी सिंगर बनने की जर्नी।
सा रे गा मा पा धा नी सा।
अब तुम गाओ।
सा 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 सा।
अरे टोमी बेटा, रे गा मा पा धा नी सा कहाँ गया?
वो मैं मस्त तेल में फ्राई करके वो मैं खा गया।
सर जब सा से काम चल सकता है तो रे गा मा पा धा नी सा की क्या जरूरत है। सा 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 सा। आप लोग ही बताओ यार, जब सा से काम चल सकता है तो बाकी रे गा मा पा की क्या जरूरत है। स्कूल में भी टीचर बोली
A for apple,
A for apple,
B for boy,
B for apple,
C for cat,
C for apple, A for apple, B for B apple, C for B apple, D for B apple, E for B apple, apple apple, only apple, apple. मुझ पे जनता का आरोप है कि मैं अपने गानों में सेम लिरिक्स बार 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 रिपीट करता रहता हूँ। अरे एक बात बताओ, मैंने गाना लिखा कुड़ी तू चॉकलेट है लेड है लेड है
लेड मेरी कभी केक है केक है
कभी केक है केक है केक है कुड़ी तू चॉकलेट है। आए ना एक बिलियन व्यूज। अरे तो आगे क्यों बढ़ूं मैं? ऊपर से तुम लोग कहते हो भाई तेरे को लिरिक्स नहीं लिखने आते। तुम्हें पता है लिरिक्स लिखना कितना मुश्किल है? You're the champ. Who's the champ? You're the champ. Who's the best singer? You're the best singer. Who's the best lyrics writer? I'm the best lyrics writer. Yes, I can do it. काम वाली आंटी, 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 एक मिनट जरा बर्तन खड़काना बंद करो, मैं लिरिक्स लिख रहा हूँ। पानी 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 पानी, बहुत तेज है पंखा, आ रही है तेज आवाज, याद आ जाएगी मेरी नानी। पानी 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 पानी। इतना सारा लिरिक्स लिख दिया आज के लिए, बहुत है। कभी कभी तो लगता है अपुनिच, अरिजीत, इमरान कामिल और लिरिक्स राइटर कौन है, जावेद जाफरी, जावेद अख्तर, सब अपुन ही है।
अच्छा।
एक बार मुझे फैन फेस्ट में बुला लिया था लाइव गाने के लिए। मेरा मैनेजर बोला अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो मैं चला गया। मुझे क्या पता था लाइव शो में ऑटो ट्यून नहीं होता।
सलोनी अदाएं मन मोनी, तेरी जैसी ब्यूटी किसी की भी नहीं होनी। ठंडे की बोतल में तेरा ओपनर, तुझे कट कट मैं पी लूं।
ऑटो ट्यून के बिना भी मैंने बहुत अच्छा गाया था यार। दीदी तो मेरा गाना सुन के रो भी पड़ी थी, पर ऑडियंस को पसंद ही नहीं आया। आज जाके चेक कर लो यूट्यूब पे, उस फैन फेस्ट की सबकी परफॉर्मेंसेस मिल जाएगी सिवाय मेरे। ये थोड़ी ना कह रहा हूँ कि मैंने हटवाई है।
समझ रहे हो, समझ रहे हो आप?
तुम्हें पता है मुझे नोबेल प्राइज मिला है for my contribution to medical science. मेरे गाने सुनने के बाद कोमा में बड़े पेशेंट्स खुद खड़े होकर स्पीकर बंद कर रहे हैं और लोग कहते हैं मेरे गाने बेकार हैं। तुम लोग यूट्यूब पे ये नल्ले रोस्टर्स बनाते रहो मेरे ऊपर वीडियो, पर मेरे गानों को एक एक बिलियन व्यूज भी देते रहो। मेरे को क्या फर्क पड़ रहा है, मैं बनाता रहूंगा। जिससे याद आया, मेरा नया गाना आया है दीदी और हनी पाजी के साथ, kanta laga उई माँ उई माँ।
उई माँ उई माँ, कैसा है गाना बता भाई कैमरामैन, बढ़िया है ना?
सर मैं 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 चलता हूँ सर, मेरे बीवी बच्चे इंतजार कर रहे हैं सर।
अरे गाना तो बता के जा कैसा है।
नहीं सर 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 मेरी मम्मी हॉस्पिटल में है सर।
अरे भाग कहाँ रहा है? अरे गाना तो बता के जा कैसा है।
अरे नहीं नहीं नहीं, अरे नहीं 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 नहीं।
जाऊं मैं प्लेन में प्लेन में प्लेन में, रहूं फ्रंट लेन में लेन में लेन में, पैसा मेरी जेब में जेब में जेब में, हेटर सारे जेल में जेल में जेल में।
वाह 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 ढिंचैक दीदी, पहले तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस, पिछले वाले वीडियो में आप गाड़ी में थी,
गाड़ी मेरी टू सीटर, उसमें लगा है एक हीटर।
इस बार प्लेन तक पहुंच गई है तो तरक्की हो गई है। और एक ही बीट पे आपने दोनों गाने बना दिए हैं।
रहूं फ्रंट लेन में लेन में लेन।
पिछले गाने की भी बीट सेम, इस गाने की भी बीट सेम। एक्चुअली पिछले पंद्रह गानों की बीट सेम टू सेम है, वही एक ही सेम बीट चलती रहती है, उसी पे ही लिरिक्स अलग अलग चेंज होते रहते हैं। बट जाऊं मैं प्लेन में, रहूं फ्रंट लेन में, पैसा मेरी जेब में, हिटर सारे जेल में। ढिंचैक दीदी, I have to give it to you, आपके lyrics are definitely much much better than Tony भैया। I know, ये सुनने के बाद आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे क्या बोल रहे हैं, पागल हो गया। बट सीरियसली ढिंचैक दीदी के गानों में एटलीस्ट लिरिक्स का मतलब तो बन रहा है कुछ।
बैठू फर्स्ट क्लास में, डॉलर भी है पास में, रोलेक्स मेरे हाथ में, जीसस मेरे साथ में।
भाई मैं मजाक नहीं कर रहा, ये dhinchak pooja इतने लिरिक्स कहां से ला रही है? बैठू फर्स्ट क्लास में, रोलेक्स मेरे हाथ में, जीसस मेरे साथ में। इतने लिरिक्स टोनी भैया ने अपने पिछले तीस गानों में नहीं लिखे जितने इसने अपने गाने के तीस सेकंड में लिख दिए हैं। क्या चल रहा है?
आजा तेरे महल के पीछे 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 पीछे, तेरे तेरे बगीचे नीचे नीचे, क्यों कांटा लगा
हाँ जी, तो सबसे पहले तो हम इस गाने के डिस्क्रिप्शन में जाके चेक करेंगे कि लिरिक्स किसने लिखे हैं। वैसे तो इस गाने में कोई लिरिक्स है नहीं, फिर भी एक बार चेक कर लेते हैं। एंड ओहो हो, हमें तो जैसे पता ही नहीं था कि इस गाने को गाया है टोनी भैया ने, लिरिक्स लिखे हैं टोनी भैया ने, म्यूजिक भी है टोनी भैया का। अरे टोनी भैया ठीक है, मोदी जी बोले थे कि आत्मनिर्भर बनिए, लेकिन इतना भी नहीं कि भाई तुम सबके काम भी खुद ही करना शुरू कर दो और अल्टीमेटली ऐसा हग दो।
ये तो टट्टी है।
लिरिक्स है, राजा तेरे महल के पीछे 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 पीछे, तेरे बगीचे नीचे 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 नीचे। क्यों? क्योंकि kanta laga उईमा उईमा ऊ। भाई सेंस का है इस बात में।
मतलब कुछ भी।
एक जमाना होता था जब गाने में ऐसा ना स्टोरी सुनाया करते थे,
आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं झांकी हिंदुस्तान की, इस मिट्टी से तिलक करो ये धरती है बलिदान की।
आज बगीचे के साथ नीचे मैच कर रहे हैं और आगे kanta laga उईमा ऊ करना है, तो एक बेफालतू का क्यों घुसा देते हैं, तो क्यों के साथ ऊ मैच हो जाएगा, ऊ आ ऊ आ। ऐसी बात है ना, tony kakkar लिरिक्स लिख सकता है तो मैं भी लिख सकता हूं। देखो, <clears throat> वाहियत से गाने गाता है वो नाम है tony kakkar, दीवार पे चलता है जाले बुनता है एक मक्कड़। क्यों kanta laga उई माँ उई माँ ऊ, kanta laga उई माँ उई माँ ऊ। बढ़िया भाई, मैं भी लिरिक्स राइटर, मेरे को भी तो एक बिलियन व्यूज।
जी मेरे मेरे बगीचे नीचे नीचे हूँ kanta laga
काट डालूंगा।
अरे जा, ऐसी धमकियों से डरने वाले हम नहीं।
मुझसे दोस्ती कर ले,
मैं तेरे जैसे से कोई दोस्ती नहीं करता।
बहुत पछताएगा, मार डालूंगा, गोली से भून दूंगा।
अरे तू क्या मुझे भूनेगा, मैं तेरे को भून दूंगा। ये ले।
पीछे जी मेरे मेरे बगीचे नीचे नीचे kanta laga
ये क्या कर रहे हैं? ये क्या सुना रहे हैं?
बंद कर दे, बंद कर दे फिरोज। आ!
kanta laga
देखा, मारने के लिए गोली नहीं, tony kakkar ही बहुत है।
धीमे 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 होने दे, भीगे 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 भिगोने दे।
भाई टोनी भैया मेरी बात सुनो, जब तुम्हारे पास है ही नहीं कुछ लिखने को और अपने पुराने गानों के लिरिक्स तुम अपने नए गानों में रीयूज रिसाइकल कर रहे हो, वो भी तब जब तुम्हारा पूरा गाना बस एक ही शब्द होता है, तो रहने दो ना, गाने क्यों बनाने जरूरी है। एक पिछले गाने में भी तुम्हारी लाइन थी,
तेरे कार की सीट पे खाली खाली स्ट्रीट पे प्यार मोहब्बत करेंगे बेबी करेंगे बरबरे।
अरे ये तो दूसरा गाना है।
उस गाने में भी पिछले गाने के किसी के लिरिक्स यूज किए हुए थे, इस गाने में भी धीमे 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 धीमे
धीमे धीमे धीमे धीमे धीमे धीमे धीमे धीमे धीमे धीमे।
धीमे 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 धीमे।
भाई लानत है।
मैं बोली हूँ उइमा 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 उइमा।
आइए गाइस इस गाने का आपको ऑफिशियल वर्ड काउंट बताता हूं मैं। उईमा छियासी टाइम्स, नीचे और पीछे छह बार ईच, आए चौदह बार, धीमे बारह बार, भीगे बारह बार, उई आठ बार, आहा चार बार, और ये पूरा गाना बन गया। That's it. इसके अलावा कोई वर्ड है ही नहीं इस गाने में। उईमा उईमा नीचे पीछे आए धीमे धीमे आ उ ई, रैंडम आवाजें जो मुंह से निकल रही है सब डाल दिया इसके अंदर। और छियासी टाइम्स उईमा, छियासी टाइम्स। कितनी देर लगती होगी ऐसे लिरिक्स लिखने में? पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट ले लो भाई टोनी भैया, अपना वक्त ले लो, हफ्ता महीना साल ले लो, आ जाएंगे उतने व्यूज। ये है हग्गू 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 हग्गू, इसका बच्चा जग्गू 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 जग्गू, इनका बच्चा भग्गू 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 भग्गू, लिख दिया, गाना लिख दिया।
साले मजाक बना के रखते हो।
I don't even want to comment on Neha ji के कपड़ों पे। यहाँ पे जो एक बहुत अच्छा मीम मैंने कहीं पढ़ा था, wanted to be Cardi B बन गई निब्बी। तो <laughs> हनी पाजी के रैप के अलावा इस गाने में एक भी अच्छी चीज नहीं है। This is definitely the worst song जो टोनी भैया ने आज तक बनाया है, एंड मैं ये लिख के कह सकता हूँ। मतलब dhinchak pooja का गाना इससे बेटर है, इससे ज्यादा बड़ी चीज क्या हो सकती है।
घर मेरा पेरिस में, ऑफिस मेरा टेरिस पे, पार्टी करूं क्रूज में, पीयूं सिर्फ जूस में।
लवर और हेटर dhinchak pooja के गानों की एक बात तो है कि अगली को जो दिखता है ना वो इसके गाने में होता है। मतलब एटलीस्ट लिरिक्स तो लिख रही है ना, अनलाइक सम अदर पीपल। जैसे एक हाथ में फोन है, दूसरे हाथ में रिमोट है, तीसरे हाथ में भी रिमोट है, ती, तीसरा तो हाथ ही नहीं है, Oh, you get it. ये हैरी पॉटर है, ये रोनाल्डो है, ये है, ये है, जो दिख रहा है वो गाने में जा रहा है। Very relatable she is, you know.
Limousine car में, डिनर सेवन स्टार में, ढिंचक मेरे नाम में, स्वैग मेरे काम में।
Somehow this nonsense bullshit गाना ये मुझे पसंद आया।
घर मेरा पेरिस में, ऑफिस मेरा टेरिस पे, पार्टी करूं क्रूज में, पीयूं सिर्फ जूस में।
मुझे dhinchak pooja ने पैसे नहीं दिया ये बोलने के लिए, बट ये टोनी भैया के गाने के सामने तो इतना अच्छा लगा मुझे, क्या बताऊं मैं तुम्हें।
जाऊं मैं प्लेन में, प्लेन में, प्लेन में।
Anyways guys, I hope you guys enjoyed this video. दो कमाल कमाल के गाने आज मैंने आप लोगों को सुनाया है यहाँ पे। And which song do you think is better, do comment below and video को लाइक कर देना। I will see you guys in the next video. तब तक के लिए thanks for watching.
Goodbye to the people who hated on me. Goodbye to the people who loved me. Goodbye to the people who trusted me. Goodbye, goodbye to everybody.